हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, रसायन विज्ञान का जो आपका सेट नंबर 347 bz है, यहाँ पे इसका पूरा हल देखेंगे। फ्रेंड्स देखिए, रसायन विज्ञान जो पेपर था आपका पूर्णांक 70 नंबर का था और आप सभी को 3 घंटा 15 मिनट का समय मिला था। फ्रेंड्स ये इसका कुछ निर्देश है, आप निर्देश आपको सभी को पता होगा। चलिए सीधे आपको क्वेश्चन पे लेकर चलते हैं। फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला नंबर का, का प्रश्न था कि इस प्रश्न के प्रत्येक खंड में 4 विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प चुनकर उसे अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। ठीक है, आपका क है कि एक अंतः केंद्रीय घनी एकक कोष्टिका में परमाणु की संख्या होती है। देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन था 1 4 2 6। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब था सेकंड 2। ये आपका 1 नंबर का प्रश्न था। ठीक है, 1 नंबर का था। ठीक है, आपका अगला है कि 3.0 ग्राम एसिटिक अम्ल 80 ग्राम बेंजीन में विलीन है, विलयन की मोललता थी। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब था आपका थर्ड वाला कि 0.625 मोल केजी पे माइनस वन पावर। ठीक है, यह भी आपका 1 नंबर का था। आपके सामने अगला नंबर का है कि प्रथम कोटि की एक अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक 2.0 गुणे दस पे माइनस थ्री एस पे माइनस वन, ठीक है, है इस अभिक्रिया की अर्ध आयु है। तो फ्रेंड्स देखिए, इसका सही जवाब आपका सेकंड था कि 3.465 गुणे दस पे पावर टू सेकेंड। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या था, सेकेंड वाला, ये भी आपका 1 नंबर का था। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपका घ है कि डीएनए में क्षारक उपस्थित नहीं है। ठीक है, इसका ऑप्शन था एडेनिक, ग्वानिन, साइटोसिन या यूरेसिल। तो फ्रेंड्स देखिए, डीएनए में क्षारक उपस्थित नहीं है, तो इसमें कौन सा नहीं होता है, तो यूरेसिल नहीं होता है, जो कि आपका 1 नंबर का पूछा था प्रश्न। देखिए फ्रेंड्स, इसको हल करने से पहले आपको ये प्रश्न हल करके बता देते हैं कि हिंसबर्ग अभिकर्मक है। देखिए, ethyl oxalate, trimethyl amine, benzene sulphonic chloride, benzene chloride. तो फ्रेंड्स देखिए, हिंसबर्ग अभिकर्मक जो होता है एक बेंजीन सल्फोनिक क्लोराइड होता है, तो इसका सही जवाब थर्ड वाला होगा, ये आपका 1 नंबर का है। फ्रेंड्स ये अंग का आपका जो आपका है, इसका आप कमेंट बॉक्स में आप लिखिए कि इसका आंसर क्या हो सकता है। ठीक है, इस प्रश्न का। अब चलिए फ्रेंड्स, आपको अगले प्रश्न को दिखाते हैं कि आपका अगला प्रश्न किस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में आया था। देखिए, आपको क्या पूछा था कि एक तत्व सी सी पी जालक बनाता है अगर उसकी एकक कोष्टिका के कोर की लंबाई 408.6 पी एम है तो तत्व के घनत्व की गणना कीजिए। परमाणुकता द्रव्यमान 107.9 यू दिया है, जो कि आपका 2 नंबर का था सवाल। ठीक है, आपका ख एक निम्नलिखित दोषों को समझाइए। अंतर्काशीय क्या होता है, एफ केंद्रिका क्या होता है, ये भी आपका एक एक करके 2 नंबर का था। अगला है कोलराउश का नियम क्या है, इसके अनुप्रयोग बताना था, ये भी दो नंबर का आपका था। अगला प्रश्न है कि एक वैद्युत अपघट्य के 2.0 ग्राम को 50.0 ग्राम बेंजीन में घोलने पर इसके हिमांक में 0.40 के की कमी हो जाती है। बेंजीन का हिमांक अवनमन स्थिरांक 5.12 के केजी मोल प्रति लीटर है। विलयन का मोलर द्रव्यमान बताना था आपको, तो ये भी आपका कितना नंबर का, दो नंबर का था, ये इसी का इंग्लिश है। अब देखिए अगला प्रश्न आपका पूछा था कि निम्न को समझाइए, वैद्युत कण संचलन के बारे में बताना था, अपोहन के बारे में, ये भी आपका एक एक नंबर का था, ठीक है। अगला था कि निम्न को समझाइए, उत्कृष्ट गैसों के परमाणविक आकार तुलनात्मक रूप से बड़े क्यों होते हैं। अगला प्रश्न था कि लगभग एक समान विद्युत ऋणात्मकता होने के बाद भी नाइट्रोजन हाइड्रोजन आबंध बनाता है जबकि क्लोरीन नहीं, ये भी आपका कितने नंबर का था, दो नंबर का था, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए आपका अगला प्रश्न था कि कारण सहित स्पष्ट करना था, N I C L four पे टू पे माइनस अनुचुंबकीय है जबकि एन आई सी ओ फोर प्रतिचुंबकीय है, यद्यपि दोनों चतुष्फलकीय है, ठीक है, ये प्रश्न था। अगला ये प्रश्न था, ये भी आपका कितने दो नंबर का सवाल था। अगला फ्रेंड्स देखिए आपका था कि पॉलीपेप्टाइड्स क्या है, उदाहरण सही बताना था, दो नंबर का था आपका, ठीक है। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका चौथा का कब पूछा था आपका कि 0.05 मोल प्रति लीटर, ठीक है, एन ओ एच विलयन के कॉलम का व्यास 2.0 सेंटीमीटर है, लंबाई 100 सेंटीमीटर, विलयन की कॉलम का विद्युत प्रतिरोध 5.55 गुणे दस पे थ्री ओम है, इसकी प्रतिरोधकता चालकता है मोलर चालकता का परिकलन करना था आपका तीन नंबर का था। कितने नंबर का था, तीन नंबर का। ख का निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी आपको लिखना था। देखिए क्या टिंडल प्रभाव, ब्राउनी गति, स्कंद, ये भी आपका तीन नंबर का था। अगला है फ्रक्टोज का संरचनात्मक सूत्र लिखिए, यह ग्लूकोज की संरचना से कैसे भिन्न, आपका ये था आपका तीन नंबर का ये भी था। अगला है कि निम्नलिखित यौगिकों की युगलों में विभेद के लिए एक रासायनिक परीक्षण की दीजिए। देखिए आपका प्रश्न था, इसको आप देख लीजिए, ये भी आपका कितने का था, तीन नंबर का सवाल था, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपका पांचवा का क था, क्वथनांक का उन्नयन से आप क्या समझते हैं। एक द्रव्य का क्वथनांक 350 के है, तो 2.0 ग्राम अवाष्पशील विलेय को 100 ग्राम द्रव्य में घोलने पर विलेय का क्वथनांक बढ़कर 350.50 के हो जाता है। विलयन के मोलर द्रव्यमान की गणना कीजिए। द्रव्य के लिए के बी का मान 2.50 के के जी मोल प्रति लीटर है, ये भी आपको कितने चार नंबर का था, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स पूरा पेपर आप देख लीजिए कैसा पेपर आया था, ठीक है। देखिए आपका अभिक्रिया की कोटि से आप क्या समझते हैं, प्रथम कोटि और शून्य कोटि के अभिक्रिया में क्या अंतर है। स्थिर आयतन पर एन टू ओ फाइव के प्रथम कोटि के तापीय वियोजन पर निम्न के आंकड़े दिए गए हैं। ये आपके सामने सवाल है, चार नंबर का ये सवाल आपका पूछा था, कितने नंबर का था, चार नंबर का था।
अगला है संक्रमण तत्व क्या है, प्रथम संक्रमण श्रेणी के तत्वों के नाम और उनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए। संक्रमण धातु तथा उनके ज़्यादातर यौगिक अनुचुंबकीय होते, समझाइए। कितने नंबर का, चार नंबर का, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न आपका पूछा था, निम्नलिखित उपसहसंयोजक यौगिक के सूत्र लिखिए। देखिए आपका पहला था टेट्राकार्बोनिक निकेल, ठीक है। टोटल ये कितने नंबर का, चार प्रश्न है, चार नंबर का था। ये पहला है, दूसरा है, तीसरा, चौथा, आप इसको पढ़ लीजिए। इसी प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देख लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स अगला सवाल था कि क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण आपको लिखना था। ये पाँच नंबर का पाँच रासायनिक समीकरण लिखना है, पाँच नंबर का। पहला है कैल्शियम फ्लोराइड में सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल मिलाया जाए तब एस ओ थ्री को पानी में प्रवाहित किया जाए। देखिए आपका ये पांच सवाल है, इसको आप पढ़ लीजिए। इसी प्रकार के सवाल पूछे गए थे। यदि आपको ये पांचों सवाल नहीं आ रहा अथवा में दिया है कि ये आपको सवाल आ रहा है तो इसको करना था कि प्रयोगशाला में डाई नाइट्रोजन बनाने की विधि का वर्णन कीजिए और रासायनिक अभिक्रिया के रासायनिक समीकरण लिखिए। डाई नाइट्रोजन की अत्यधिक उच्च ताप पर पहला था ऑक्सीजन और मैग्नीशियम के साथ अभिक्रिया को लिखिए। उत्प्रेरक की उपस्थिति में इसकी सात सौ तिहत्तर के तापमान पर हाइड्रोजन के साथ क्या अभिक्रिया होगा। कितना नंबर का था आपका, पाँच नंबर का था। अगला सवाल देखिए फ्रेंड्स आपका है कि निम्नलिखित का आईयूपीएसी नाम लिखना था। ये प्रश्न आप देख लीजिए ध्यान से, पांच प्रश्न है और प्रत्येक का कितने नंबर का है, पाँच नंबर का है, ठीक है। मतलब प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का है, यानी पाँच, देखिए पाँच को प्रश्न है आपका पाँच नंबर का। अगला देखिए फ्रेंड्स, यदि ये आपको नहीं आ रहा तो अथवा में दिया है, आपको ये सवाल करना था, कारण सहित समझाइए, यह भी आपका पाँच नंबर का था। पहला सवाल, दूसरा और तीसरा सवाल देखिए, पहला सवाल था एल्कोहल तथा के आई की अभिक्रिया में सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग नहीं करते हैं। इन सवालों का फ्रेंड्स पढ़ लीजिए, देख लीजिए कैसा प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आया है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न को देखते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आपके सामने अगला नंबर का सातवां नंबर का सवाल है। यहाँ पे देखिए कि निम्नलिखित अभिक्रिया के लिए रासायनिक समीकरण निकला था। देखिए ये भी आपका पाँच नंबर है, पाँच प्रश्न है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, और प्रत्येक एक एक नंबर का है, ठीक है। देखिए प्रोपेन वन आल का क्षारीय के एम एन ओ फोर के साथ ऑक्सीकरण दिखाना था आपको, दूसरा था, तीसरा। इस सवाल को सभी को आप देख लीजिए कैसा प्रश्न था। यदि ये पांचों प्रश्न आपको नहीं आ रहा है तो उसमें से आप अथवा दिया, इस प्रश्न यदि आपको आ रहा है, ये पांच प्रश्न है। देखिए निम्नलिखित परिवर्तनों को किस प्रकार किया जा सकता है, केवल रासायनिक समीकरण आपको लिखना था और कितने नंबर का था, प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर और पाँच नंबर का था। पांच प्रश्न देखिए एक दो तीन। एथिल मैग्नीशियम क्लोराइड से प्रोपेन वन आल का रासायनिक समीकरण निकला था। तो इसी प्रकार सभी देख लीजिए प्रश्न को, तो पाँच नंबर का पूछा था। अगला है क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण आपको लिखना था, क्या था, एसिटल्डिहाइड धनु एन ओ एच के साथ अभिक्रिया। और दूसरा था कि एसीटोन को ठोस बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म करके इसका रासायनिक समीकरण आपको लिखना था, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न को देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका ये सवाल था फॉर्मेल्डिहाइड सांद्र एन ओ एच विलयन के साथ अभिक्रिया कराना था। इसका सिर्फ आप जो प्रश्न दिया है फ्रेंड्स, इसका सिर्फ रासायनिक समीकरण लिखना था आपको, पाँच नंबर का ये भी सवाल था, ये नहीं आ रहा था, इसके अथवा में दिया है कि आपको संक्षिप्त इसके बारे में टिप्पणी लिखना है कि कोल्बे वैद्युत अपघटन के बारे में, एल्डिहाइड संगठन के बारे में, रोजेन मुंड अपचयन के बारे में। तो ये सवाल था, ये भी आपका पाँच नंबर का था, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पूरा ये आपको पेपर दिखा दिए, आप इस पेपर को आप पूरा हल कर लीजिए और जितना बहुविकल्पीय था आपको हल करा दिए हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।